Hi friends, welcome to RambhasKitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ घर में Paneer, जो कि बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी बनेगा और ख़ुद बनाने पे उसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Homemade Paneer. और इसको स्किप करके नहीं देखिएगा, आप पूरा फुल वीडियो देखिए, क्योंकि मैं बीच-बीच में टिप्स एंड ट्रिक्स देते रहूँगी ताकि आपका जो Paneer होगा बनेगा सॉफ्ट और टेस्टी भी बनेगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 2 लीटर दूध ले लिया है। वो दूध जो है कच्चा है, पहले से गर्म किया हुआ नहीं है। आप गाय या भैंस किसी चीज़ का ले सकते हैं। आप कच्चा अगर नहीं लेंगे तो उसका टेस्टी और Soft Paneer नहीं बनेगा। और अगर ऐसा नहीं पैकेट में दूध लाए और 2 दिन रख दिए फ्रिज में, उसके बाद बनाएंगे तो आपका टेस्टी नहीं बनेगा। तो आप फ्रेश दूध गर्म करिए। मैंने पैकेट का दूध लिया है। मैंने गैस पे दूध को गर्म करने के लिए रख दिया है। अब इसको लगातार चलाते जाएंगे ताकि इसका मलाई भी मिक्स होते जाए। अगर मलाई अलग हो गया तो उसका उतना टेस्ट अच्छा नहीं रहेगा। तो इसको लगातार चलाते जाएंगे, इससे जल्दी गर्म भी हो जाएगा। आप देखिए बॉयल आना शुरू हो चुका है। देखिए ये बॉयल लगभग आ चुका है। देखिए एक बॉयल आने के बाद इसको बंद कर देंगे और उसको थोड़ा ठंडा होने देंगे। देखिए ये एक बॉयल आ चुका है। अब इसको बंद कर देंगे गैस को और थोड़ा ठंडा होने देंगे। 2 मिनट के लिए चलाते हुए ठंडा करेंगे। और नींबू का जूस मैंने फाड़ने के लिए लिया है। 2 टेबल स्पून नींबू का जूस लेंगे, उसमें 2 टेबल स्पून डाल देंगे पानी। अगर विनेगर से फाड़ना चाहते हैं तो 1 टेबल स्पून विनेगर और 4 टेबल स्पून पानी डालिए। लेकिन विनेगर से कभी-कभी टेस्ट उसका अच्छा नहीं आता है, इसलिए मैंने नींबू से मैं फाड़ रही हूँ। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा नींबू का जूस डालते जाएंगे और चलाते जाएंगे। आप याद रखिए गैस इसका ऑफ है, क्योंकि गैस पे रखा हुआ है लेकिन गैस इसका ऑफ है। अगर गैस ऑन कर देंगे तो आपका जो Paneer है हार्ड हो जाएगा और ख़राब भी हो जाएगा। गैस को ऑफ ही रखें और इसको थोड़ा-थोड़ा नींबू का जूस डालते जाएंगे और चलाते जाएंगे ताकि अच्छी तरह से Paneer फट सके। आप एक बार में ही पूरा नींबू का जूस नहीं डालें, या जो भी विनेगर से अगर फाड़ना चाहते हैं तो आप ऐसा नहीं कि पूरा एक ही बार में डाल दिया दूध फाड़ दिया तो नहीं फटेगा आपका दूध उतना अच्छा, मतलब Paneer उतना अच्छी तरह से नहीं फटेगा। आप थोड़ा-थोड़ा डालिए और उसको चलाते जाइए। आप देख सकते हो थोड़ा और डाल देंगे। देखिए येलो पानी अलग हो चुका है और ये Paneer अलग हो चुका है। अब इस Paneer को छान लेंगे। मैंने एक छन्नी ले लिया है, नीचे एक बर्तन रख दिया है और कॉटन का कपड़ा या मलमल का कपड़ा ले लीजिए। मैंने कॉटन का कपड़ा ले लिया है और उसको छान लेंगे। Paneer को तुरंत छान लीजिए क्योंकि गर्म से आपका Paneer हार्ड हो जाएगा और उसको फिर पानी से धो लीजिए। उससे क्या होगा, खटास भी ख़त्म हो जाएगा और Paneer भी ठंडा हो जाएगा, तो आपका Paneer सॉफ्ट और टेस्टी रहेगा। आप इसको इसी तरह से छान लीजिए।
और देखिए मैंने दो बर्तन में पानी ले लिया है पहले से ही, ताकि उस समय दिक्कत नहीं हो, ज़्यादा देर रुकना ना पड़े, ताकि Paneer हार्ड ना हो। अब इसको जो Paneer है, पानी है Paneer का, उसको फेंकेंगे नहीं, सब्जी या रोटी या पराठा उसको गूँथ करके बना लेंगे आटा को, या तो अगर ज़्यादा हो गया तो नहीं बनाना चाहते हैं तो प्लांट में भी पानी मिक्स करके डाल सकते हैं। देखिए मैंने धो लिया इसको ताकि इसका खटास निकल जाए और सेट भी हो जाए जमाने के लिए अच्छी तरह से। मैं दूसरा बार फिर से धो लेती हूँ ताकि Paneer ठंडा हो जाए और खटास भी जल्दी से निकल जाए। मैं तीन टाइम मैंने धोया। देखिए इसका पानी अब साफ आ गया है। अब इसको थोड़ा निचोड़ लेंगे और नीचे एक मैंने प्लेट ले लिया, उसके ऊपर चकला रख दिया है और उसको थोड़ा सा दबा करके चपटा कर लेंगे, चौड़ा कर लेंगे और उस तरह से उसी शेप में कपड़े को लपेट लेंगे ताकि उस बिल्कुल स्मूथ Paneer जम सके। और उसके ऊपर चॉपिंग बोर्ड मैंने रख दिया और उसको थोड़ा सा दबा दिया ताकि अच्छी तरह से ये चिकना हो जाए। और उसके ऊपर आप कोई भारी सामान रख दीजिए, मैंने बर्तन रख दिया, उसमें पानी डाल दिया, इस तरह से भी आप रख सकते हैं। और आधा घंटा से एक घंटा तक के लिए जमने दीजिए। आधा घंटा में कट करेंगे तो आप थोड़ा सा कट तो जाएगा लेकिन थोड़ा टूट जाएगा, लेकिन एक घंटे के बाद रखेंगे, काटेंगे तो आपका स्मूथ कटेगा। मैंने एक घंटे के लिए रखा है। अब एक घंटे के बाद मैं खोल रही हूँ, देखिए कितना अच्छा Paneer बन चुका है। ये लगभग 400 ग्राम Paneer निकला होगा। अब इसको इस तरह से कट कर लेंगे। आप कोई भी शेप में कट कर सकते हो। अगर आपको इसको स्टोर करना है तो कोई डब्बे में थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और उसको Paneer उसमें डाल डाल करके रख दीजिए और बंद कर दीजिए, तो आपका ज़्यादा दिन तक Paneer रहेगा। अगर ऐसे ही डाल देंगे तो आपका Paneer सूख जाएगा। तो आप इस तरह से फ्रिज में इसको स्टोर भी कर सकते हैं। देखिए ये स्मूथ कितना बना है, आपको मैं दिखाती हूँ। देखिए बना है ना चिकना और टेस्टी तो बिल्कुल ज़्यादा होगा। इस तरह से Paneer घर में आप बनाइए और मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपका Paneer कैसा बना, Homemade Paneer. अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बगल में बेल बटन होगा उसको दबाना नहीं भूलिए और अपने फ्रेंड और फैमिली को शेयर करना नहीं भूलिए।